लास्ट वाले लेक्चर में हम लोगों ने देखा था कि कितनी आ, किस क्रिस्टल सिस्टम है थ्री में और उसकी कितनी पॉसिबल ब्रेविस लैटिसेस हैं। तो सेवन क्रिस्टल सिस्टम होते हैं और फोर्टीन पॉसिबल ब्रेविस लैटिसेस होती हैं। आज हम जो इम्पोर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे वो है कि calculation of number of atoms in a unit cell. सबसे पहले हम एक बहुत बेसिक सा केस ले लेते हैं, Simple cubic. ठीक है, Simple cubic में देखते हैं कि कितनी किस तरह से हम कैलकुलेट करेंगे एक यूनिट सेल के अंदर एटम्स को। ये एक हमारे पास cubic स्ट्रक्चर है। इस cubic स्ट्रक्चर में ये एक Simple cubic है। अब अगर आप देखें तो एटम्स जो है वो इन, इन इनके कॉर्नर्स के ऊपर लाई कर रहे हैं। एक Simple क्यूब में सारे के सारे एटम्स कॉर्नर्स के ऊपर हैं। और एक Simple क्यूब में कितने कॉर्नर्स होते हैं? कितने कॉर्नर्स होंगे Simple क्यूब में? एट। अब एक जो कॉर्नर का एटम है किसी भी क्यूब के अंदर वो बेसिकली शेयर हो रहा होगा। जैसे ये वाला अगर एटम है वो शेयर हो रहा है एक यूनिट सेल, जो ए, एक इस यूनिट सेल में वो बेसिकली शेयर हो रहा है बिटवीन एट यूनिट सेल्स। तो इसका मतलब है जो कंट्रीब्यूशन आ रही है हर कॉर्नर से वो बेसिकली कितनी कंट्रीब्यूशन आ रही है? वन बाई एट। और हमारे पास कितने कॉर्नर्स हैं? एट कॉर्नर्स हैं। एक कॉर्नर से कंट्रीब्यूशन जो एटम की आ रही है वो वन बाई एट है और चूंकि एट कॉर्नर्स हैं तो कितने टोटल नंबर हो जाएगा एटम्स का? One by eight times eight equals to one. तो Simple cubic वाले केस में जो number of atoms per unit cell है वो है one atom per unit cell. अब हम दूसरे वाला केस देखते हैं कि body-centered जो cubic स्ट्रक्चर होता है। body-centered cubic स्ट्रक्चर का क्या मतलब है? BCC। अब BCC में किस तरह से किस तरह से हम कैलकुलेशन करते हैं number of atoms per unit cell की। ये एक BCC स्ट्रक्चर है और इसके अंदर आप देखिए कि एटम्स जो हैं वो ये कॉर्नर्स के ऊपर भी लाई कर रहे हैं, कॉर्नर्स के ऊपर तो लाई कर रहे हैं जो कि एट कॉर्नर्स हैं। ये मैं जिनको सर्कल कर रही हूँ ये पूरे कॉर्नर्स के ऊपर है। उसके अलावा एक एटम उसकी पूरी बॉडी के अंदर लाई कर रहा है, ये वाला, जो कि किसी के साथ भी शेयर नहीं हो रहा। और आप देखें जो कंट्रीब्यूशन, जैसे मैंने आपको पिछले में बताया था केस में Simple cubic में जो कंट्रीब्यूशन होगी फ्रॉम द कॉर्नर्स, एक कॉर्नर से जो एटम की कंट्रीब्यूशन है वो कितनी है, um, वो वन बाई एट है। तो टोटल कंट्रीब्यूशन कितनी है uh, सारे कॉर्नर्स के ऊपर से, that is one by eight times eight equals to one.
एक तो ये एटम हो गया। उसके बाद जो अगर आप देखें तो body-centered में मिडिल में, उस यूनिट सेल के मिडिल में एक एटम जो है वो पड़ा हुआ है। वो एटम किसी के साथ भी शेयर नहीं हो रहा, वो पूरे का पूरा इस यूनिट सेल का ही है। सो, इसका मतलब है the total Number Of Atoms कितने हो जाएंगे, ये वाला वन जो इस बॉडी के अंदर पड़ा हुआ है प्लस वन जो कि उसकी कंट्रीब्यूशन आ रही है पूरे कॉर्नर्स के से। So one plus one two. So इस केस में two atoms per unit cell होंगे in the case of a BCC। अब जो थर्ड वाला केस है वो है, अ, FCC, face-centered cubic. So face-centered cubic में, अ, ठहरे मैं आपको इसको अंडरलाइन कर लूँ, face-centered cubic FCC। अब इस केस में अगर आप देखें तो हमारे पास, अ, जो स्ट्रक्चर होता है cubic वो इस तरह का होता है, यानी कि एटम्स जो हैं वो लाई कर रहे हैं एट the corners. ये जो कॉर्नर्स पे जो रेड कलर में है ये सारे के सारे एट जो कॉर्नर्स हैं उसके ऊपर लाई कर रहे हैं, और उसके बाद ये जो ब्लू कलर में है वो एटम्स जो कि उसके फेस के ऊपर लाई कर रहे हैं। तो, अम, अ, और एक क्यूब के अंदर कितने फेस होते हैं? एक क्यूब के अंदर सिक्स फेस होते हैं। अब ये वाला जो फेस, अ, राइट साइड पे आप कह लें, आपके राइट साइड पे जो फेस आ रहा है, ये इसके ऊपर ये वाला जो एटम है, ये बेसिकली अगर हम पूरे स्ट्रक्चर में देखें तो ये इस यूनिट सेल और उसके साथ इमीडिएटली जो साथ में यूनिट सेल होगा उसके साथ शेयर हो रहा है। तो इसका मतलब है कि एक फेस से हमें जो कंट्रीब्यूशन मिल रही है, अ, उस वाले एटम की, वो हाफ मिल रही है, हाफ मिल रही है फ्रॉम वन फेस, ठीक है। सो एक फेस से हाफ मिल रही है कंट्रीब्यूशन एटम की। इसी तरह से, अ, ये राइट साइड वाले, वाले फेस का मैंने बताया। इस तरह से अगर आप लेफ्ट साइड पे देखें तो उस केस में भी ये वाला, अ, जो एटम है वो जो, अ, कंट्रीब्यूट कर रहा है वो भी शेयर कर रहा है दूसरे वाले यूनिट सेल के साथ, और उधर से भी कंट्रीब्यूशन हमें हाफ मिल रही है। तो हमारे पास सिक्स फेस है, तो इसका मतलब है एक फेस से हाफ कंट्रीब्यूशन है, तो सिक्स फेस से कितनी कंट्रीब्यूशन होगी, that will be three. So ये तो हमारे, हमें फेस से मिल गई कंट्रीब्यूशन एटम्स की। और, अ, ऑलरेडी जो हम देख चुके हैं कि जो कॉर्नर्स के ऊपर एटम लाई कर रहे हैं उससे हमें कितनी कंट्रीब्यूशन मिलती है, कॉर्नर्स के ऊपर से हमें वन एटम मिलता है। सो कॉर्नर्स से हमें वन एटम मिल रहा है। सो टोटल कितना हो जाएगा, so total will be equals to three plus one four atoms per unit cell in the case of a FCC। अब हम लोगों ने ये सीख लिया है कि किस तरह से हमने कैलकुलेट करना है number of the atoms per unit cell for a simple cubic, BCC और FCC। अ, इधर से हम एक जनरल इक्वेशन जो है वो ड्राइव कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे अगर मैं ये कहती हूँ कि एन आई जो है वो रिप्रेजेंट करता है number of the atoms that are present completely inside the unit cell, और एन सी जो है वो रिप्रेजेंट कर रहा है number of the atoms that are, uh, occupying the corner position.
और एन एफ जो है वो रिप्रेजेंट करता है number of the atoms that are at the face positions. तो मैं फिर ये कह सकती हूँ कि जो total number of the atoms हैं वो पर्टिकुलर सेल में जो बिलोंग करते हैं उसको मैं एन से रिप्रेजेंट करूँ। तो यहाँ से मैं एक, एक इक्वेशन लिख सकती हूँ कि जो number of atoms belonging to a particular cell N is equals to N I plus N F divided by two plus N C divided by eight. उम्मीद है आपको अब इस इक्वेशन की समझ आ गई होगी, क्योंकि हमने पीछे कैलकुलेशंस करके देखा है कि कितने एटम्स की कंट्रीब्यूशन होती है from face of a unit cell और कितनी कंट्रीब्यूशन होती है फ्रॉम the corner से। तो उस वजह से हम ये वाली इक्वेशन जो है वो uh, लिख सकते हैं। अब अगर इस केस में अगर अगर मैं रिवर्स चलती हूँ, मेरे पास ये वाली इक्वेशन है और मैं चेक करना चाहती हूँ कि अगर हमारे पास कोई Simple cubic एक स्ट्रक्चर है और मैं देखना चाहती हूँ उसमें कितने Number Of Atoms Per Unit Cell है, तो मैं क्या करूँगी, मैं इसके अंदर उनकी वैल्यूज को सब्स्टिट्यूट कर देती हूँ कि Number Of Atoms Per Unit Cell N is equals to N I जो है वो क्या था कि कोई कोई Simple cubic में ऐसा एटम होता है जो बॉडी के अंदर लाई कर रहा है, नहीं, कोई ऐसा एटम नहीं होता, तो इस वजह से मैं इसकी जगह पे जीरो पुट कर दूंगी। और प्लस कोई ऐसा एटम होता है जो लाई कर रहा है उसके फेस के ऊपर, Simple cubic में कोई भी नहीं होता, सो इस इधर भी जीरो आ जाएगा। प्लस कितने एटम्स होते हैं, कोई ऐसे एटम है जो कॉर्नर्स पे लाई कर रहे हैं, एग्जैक्टली कॉर्नर्स पे एटम्स लाई कर रहे हैं, कितने एटम्स लाई कर रहे हैं, एट एटम्स लाई कर रहे हैं। So eight divided by eight, so this will be equals to zero plus zero plus one equals to one. So number of atoms per unit cell जो है वो वन होगा, आ, ये वन हो गए atoms per unit cell in the case of in the case of a simple cubic structure. अब मैं इसी फॉर्मूले को यूज करके मैं देखती हूँ कि चले मैं इधर दोबारा से रीराइट कर लेती हूँ फॉर्मूला कि n that is number of atoms per unit cell is equals to N I plus N F divided by 2 plus N C divided by 8. अब मैं देखती हूँ फॉर एग्जांपल मेरे पास एक BCC लैटिस है, तो BCC में अब मैं देखती हूँ Number Of Atoms Per Unit Cell क्या होंगे। So N is equals to BCC में एन आई की क्या वैल्यू होगी, एन आई था कि जो नंबर जो एटम लाई कर रहा है इनसाइड द बॉडी, तो वो कितना था, वो वन था। वन प्लस क्या कोई एटम फेस के ऊपर लाई करता है फॉर BCC? नहीं, फेस के ऊपर कोई लाई नहीं करता, सो that will be zero. और कॉर्नर के ऊपर कोई लाई कर रहा है, कॉर्नर्स के ऊपर कितने एटम्स हैं, एट एटम्स हैं, so it will be eight divided by eight, so this will be equals to one plus one equals to two. So N जो है वो टू के इक्वल है, यानी कि Number Of Atoms Per Unit Cell two है फॉर अ BCC, BCC के लिए। अब इसी तरह से हम FCC के लिए भी देख लेते हैं। साथ ही FCC के लिए भी मैं अगर मेरे पास यही इक्वेशन है और मैं देखूं Number Of Atom Per Unit Cell N will be equals to N I क्या होगा, FCC में कोई एटम होता है जो इनसाइड द बॉडी हो, कोई एटम नहीं होता, तो जीरो हो जाएगा। प्लस एफ FCC में कितने कितने फेस होते हैं एटम्स, या आप यूँ कह लो कितने एटम्स लाई कर रहे हो एट द फेस, सिक्स, क्योंकि सिक्स फेसेस होते हैं। सो सिक्स डिवाइडेड बाई टू आ जाएगा, प्लस कितने कॉर्नर्स के ऊपर है, eight, eight divided by eight, so this will be equals to three plus one, so this will be equals to four. So FCC में फोर एटम्स होंगे Per Unit Cell. सो ये इस फॉर्मूले से हम जो है वो कैलकुलेशन कर सकते हैं कि कितने Number Of Atoms जो है वो Per Unit Cell होंगे for simple cubic, for FCC, for BCC। Simple cubic, cubic के अलावा हम किसी भी स्ट्रक्चर के लिए जो है वो कैलकुलेशंस कर सकते हैं। Fractional coordinates, हमें क्यों ज़रूरत पड़ती है Fractional Coordinates की? तो Fractional Coordinates बेसिकली एक ऐसा कोऑर्डिनेट सिस्टम है जिसमें हम जो एजेस होते हैं यूनिट सेल के उसको यूज़ करते हैं as basis vectors to describe the position of the atoms. अब मिसाल के तौर पे हमारे पास ये एक यूनिट सेल है जो कि क्यूब की शक्ल का है और ये उसका ओरिजिन है और यहाँ से यहाँ तक की जो जो इसको डिस्क्राइब कर रहा है लैटिस पैरामीटर वो ए है और यहाँ से यहाँ तक जो है वो बी है और सिमिलरली जो अपवर्ड है ये सी है। ये वही लैटिस पैरामीटर्स है जिनकी हम ऑलरेडी डिस्कशन कर चुके हैं। अब अगर हम ये देखते हैं कि ये जो ये पूरा ये जो साइड है ए, अगर मैं इसको जस्ट फॉर सिंप्लिसिटी मैं कह देती हूँ कि ये इसकी जो लेंथ है वो वन है। वन मैं क्यों यूज़ कर रही हूँ? क्योंकि वन जो है वो स्मॉलेस्ट इंटीजर होता है। इसी तरह से जो बी के लॉन्ग है वो भी वन है और सी के लॉन्ग जो है वो भी वन है। अब देखिए अगर हम देखते हैं Simple cubic के केस में तो Simple cubic जो होता है वो उसका one atom per unit cell होता है और वो one atom per unit cell अगर मैं सिर्फ इस क्यूब को देखूं और इस क्यूब के अंदर मैं जस्ट फॉर सिंप्लिसिटी मैं कहती हूँ कि वो वाला जो एटम है वो लाई कर रहा है एट द ओरिजिन यहाँ पे। अब अगर वो ओरिजिन के ऊपर लाई कर रहा है तो उसके जो Fractional Coordinates होंगे that will be zero zero zero, क्योंकि इस ओरिजिन के ऊपर ए भी जीरो है, बी भी जीरो है और सी भी जीरो है। लेकिन अगर मैं देखती हूँ BCC में तो BCC में two atoms per unit cell होते हैं। उसका एक एटम तो जो है वो लाई कर रहा है एट द ओरिजिन और उसके Fractional Coordinates वही जीरो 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 हो जाएंगे। लेकिन जो सेकंड एटम है वो लाई कर रहा है at the inside that cube और वो ये वाला एटम है, मैं ये जो ड्रॉ किया है मिसाल के तौर पे वो यहाँ पे है।
अब ये क्यूब के मिडल में है। क्यूब के मिडल में इसको आप यूँ इमेजिन कर सकते हैं कि एक कमरा है और कमरे की सीलिंग से आपने कोई चीज़ नीचे को लटकाई है जो कि मिडल तक आ रही है, वो लाइट हो सकती है, कोई शैंडलियर हो सकता है। अब हमने देखना है इसके कोऑर्डिनेट्स क्या हैं, तो इसका मतलब है आप ए, बी और सी के अलॉन्ग इस तरह से मूव करेंगे, आप यहाँ तक पहुँच जाएँ। अब ये मिडल में है तो इसका मतलब है ए के अलोंग जो आपने मूव किया है वो भी हाफ मूव किया है, बी के अलोंग भी हाफ और सी के अलोंग भी हाफ, ठीक है। यानी कि वन बाई टू जो है आपने ए के अलोंग मूव किया है, बी के अलोंग भी आप वन बाई टू गए हैं और सी के अलोंग भी आप वन बाई टू किए हैं। तो इसका मतलब है जो Fractional Coordinates हो जाएंगे, अम, उस वाले एटम के जो मिडिल ऑफ अ यूनिट से लाई कर रहा है one by two, one by two, one by two. अब हम Fractional Coordinates देखते हैं, एक FCC लैटिस में। तो FCC जो होती है उसके अंदर 4 Atoms Per Unit Cell होते हैं। अब 4 Atoms Per Unit Cell है, एक तो एटम लाई कर रहा है एट द ओरिजिन और उसके कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे 0 0 0, और 3 एटम्स जो हैं वो उसके फेस के ऊपर लाई कर रहे हैं। अब हमने उसके कोऑर्डिनेट्स देखने हैं एग्जैक्टली उसी तरह जैसे लास्ट में हमने कहा था कि ये अगर ओरिजिन है और ये वाली जो, अ, अ, बेसिस वेक्टर है वो ए है, यानी कि लैटिस पैरामीटर, और ये जो है ये बी है, और इसी तरह से ये जो अपवर्ड है, यहाँ से जो अपवर्ड है ये सी है। ये थोड़ा सा मैं यहाँ से क्लियर करती हूँ, ये यूं है। और अगर अगेन मैं जो लेंथ ले रही हूँ पूरी ए की बी की, वो उसको मैं 1 से रिप्रेजेंट कर रही हूँ, यानी कि 1 जो है वो स्मॉलेस्ट इंटीजर है, इसलिए। अब देखें फेस के ऊपर जब एटम्स लाई कर रहे हैं, हमने देखना है मिसाल के तौर पे अगर मैं ये वाला यहाँ पे कंसिडर करती हूँ, एक एटम जो है इस फेस पे लाई कर रहा है, तो इसका मतलब है ये जो फेस है वो बेसिकली एक प्लेन है, और कौन से बेसिक वेक्टर्स उसको डिस्क्राइब कर रहे हैं, एक ए डिस्क्राइब कर रहा है और एक सी डिस्क्राइब कर रहा है। तो इसका मतलब है, और वो भी मिडिल में, यानी कि पूरी, अ, अ, पूरा 1 यूनिट नहीं गया, हाफ ऑफ अ यूनिट जो है वो ऊपर मूव किया। इसी तरह से ए के लॉन्ग भी हाफ ऑफ अ यूनिट है। तो इसका मतलब है कि फॉर एग्जांपल ये वाला एक एटम जो फेस के ऊपर लाई कर रहा है, इसके जो कोऑर्डिनेट्स हो जाएंगे दैट विल बी ए के अलॉन्ग वो, अ, वन बाई टू है, लेकिन, अ, बी के अलॉन्ग उसकी कोई मूवमेंट नहीं है, उस तरफ उसकी पोजीशन को नहीं डिस्क्राइब कर रहा, तो सो बी जो है वो, अ, 0 हो जाएगा और जो, अ, सी है वो भी वन बाई टू हो जाएगा। इसी तरह से बाकी दूसरे, अ, फेस के लिए भी इसी तरह से हम कैलकुलेट कर लेंगे। तो जो, अम, Fractional Coordinates होंगे at the faces of a FCC lattice, that will be 1 by 2, 1 by 2, 0, 1 by 2, 0, 1 by 2, 0, 1 by 2, 1 by 2.